हालो बच्चो, वेलकम तू ओनलाइन क्लास अफ फिजिक्स, तो ये सम होती है किसका कानेटिक अनरजी और पोटेंचल अनरजी का, तो मेकानिकल अनरजी जो है, तो मेकानिकल अनरजी जो है, तो अगर किसी चीज पे कंजर्वेटिक फोर्स लग रही है, तो उसके ऊपर जो काम किया गया है, ये सम अनरजी जो काम करने से जो उस बॉड़ी की total mechanical अनरजी है, वो conserve रहती है, मतलब अगर कोई बॉड़ी किसी working state में है, तो हो सकता है कि उसकी kinetic energy बदलती रहे, हो सकता कि इस point to point उसकी potential energy भी बदलती रहे, पर दोनों का sum हमेशा क्या रहेगा, constant रहेगा, right? This is the principle of conservation of mechanical energy जैसे हम इसको एक simple way से यहां explain करने की कोशिश करते हैं इसका एक simple proof देते हैं Suppose करो कि किसी body पे एक conservative force F लगती है और उसको delta x distance तक क्या कर देती है? Displace कर देती है तो एक तो हमारे पास है work energy theorem जो यह बताती है कि किसी भी body पे जो काम करेंगे उसकी kinetic energy में बदलाव लाएगा तो यह मैं कह सकता हूँ कि अगर F force लगा के delta x distance तक displace किया है तो F into delta x किसके बराबर आ जाएगा? delta k delta k means change in kinetic energy इसके साथ साथ ही हमने conservative force और potential energy के बीच में relation find out किया था क्या बताया था हमने कि जो conservative forces होती है वो negative of potential energy gradient के बराबर होती है तो इसका मतलब यहां से delta u किसके बराबर आ गया minus F delta x के अगर equation 1 और equation 2 को मैं यहां पे add कर दूँ तो दोनों की जब left side add होंगी F delta x और minus F delta x यह तो आपको क्या लाके देंगी 0 इधर से delta k plus delta u आ जाएगा अब delta यानि की change अगर देखे common out तो k plus u आ जाएगा तो change in sum of kinetic and potential energy is equal to 0 पढ़ने की कोशिश करो इसे change in sum of kinetic and potential energy is equal to 0 which means के kinetic और potential का sum क्या होता है mechanical इसका मतलब mechanical energy में कोई change ही नहीं आ रहे है अगर उस पे force कौन सी लग रही है conservative force है अभी conservative force की तो बहुत सारी examples है जैसे की gravitational force तो मैं उसी gravitational force की example यहाँ पे लेके यह prove करना चाहता हूँ के mechanical energy of a freely falling body under the effect of gravitational force वो हमेशा क्या रहती है constant रहती है और इस energy change को हमें graphically भी क्या करना है depict करना है तो मैं यहाँ पे मान लेता हूँ के मेरे पास एक body है उस body का जो mass है वो m है वो किसी h height पे है ground से यह ground है हमारा reference level है और h height पे a point पे कोई body पड़ी है और यह fall करती है जब यह fall करेगी तो इसकी potential energy decrease करेगी at every point of the journey a से ground तक आते हुए और kinetic energy हर बार क्या करेगी gain करेगी क्योंकि हर बार इसकी velocity due to acceleration due to gravity बढ़ती जाएगी तो चलिए at point a discussion करता हूँ a point पे इसकी potential energy कितनी है mg h because m में इसका mass है g acceleration due to gravity है और h इसकी ground से क्या है height है तो इसके पास potential energy कितनी होगी mg h अभी यह rest में है a point पे तो move नहीं कर रही है तो velocity होगी 0 जिसकी वज़े से kinetic energy भी क्या होगी 0 तो इसका मतलब अगर mechanical energy देखी जाए that is sum of potential and kinetic यानिकि mg s plus 0 तो वो क्या बनेगा mg h बनेगा right अभी इस body को a point से छोड़ दिया है जब a point से छोड़ा तो यह नीचे गिरने लगेगी let's say नीचे गिरते गिरते इसको b point पे observe करना शुरू किया which is x distance away अब diagram को देखने से लग सकता है कि जो x है that is half of h पर आप यह मान के मत चलना तो बाइचांस diagram ड्रॉ करने में ऐसा हो गया x is not half of h हो भी सकता है बट हम journal case लेके चलते हैं कि x जो है वो कोई distance है जो body ने already cover कर लिया नीचे आते आते तो इसकी जमीन से कितनी height रह गई अगर उपर से नीचे तक आते आते x distance cover कर लिया तो नीचे से कितनी height रहेगी h minus x तो इसका मतलब इसकी potential energy with respect to ground level क्या रह जाएगी mg h minus x अब ये देखना है कि इस b point पे आके इसकी kinetic energy कितनी हो जाएगी पहले ये तो पता चले कि a से b तक आते आते इसने velocity कितनी हासिल कर ली v point तक आके तो वो देखने के लिए मैं इस पे equation of motion लगाऊंगा v square minus u square is equal to 2g साथ में क्या होता है distance जितना body ने travel कर लेगी वो कितना है x तो 2g x अब initially इसको release किया गया था तो u हो गई 0 तो v square क्या आ गया 2g x तो उस point पे आके kinetic energy find out करोगे half mv square होती है half वैसी आ गया m वैसी आ गया v square की value put कर दी 2g x cancel किया तो इसका मतलब उस b point पे आके kinetic energy कितनी हो गई थी mg x हो गई थी इस b point पे आके potential energy कितनी है mg h minus x क्योंकि नीचे से h minus x height पे है और kinetic energy कितनी हो गई थी mg x अब mg h minus x और mg x को add करेंगे mechanical energy निकालने के लिए इसको open करेंगे जब आप तो क्या बनेगा mg h minus mg x plus mg x तो mg x और mg x term cancel हो जाएगी सिरफ क्या बचेगा mg h यानि कि b point पे भी आके उसकी kinetic और potential भले change हो गई बट total तो वही mg h रही अब ground पे आने के वक्त मतलब just before touching the ground अगर देखें ठीक है c point ले लेता हो नहीं यहाँ पे just before touching the ground तो just before touching the ground उसकी height तो अब 0 रह चुकी है earth के reference level के comparison में नीचे से उपर just before touching the ground है तो h 0 इसका मतलब potential energy भी क्या हो गई 0 अगर उसकी potential energy 0 हो गई अब यह देखना है कि kinetic energy कितनी है अब इसने h height उपर से नीचे तकातियाते cover कर लिया तो इस h height के दौरान इसने कितनी speed acquire कर लिया है वो v square minus u square is equal to 2gh लगा के देखेंगे तो v square कितना आ जाएगा 2gh kinetic energy निकालेंगे तो वो कितनी आ जाएगी half into mass into velocity का square velocity यह speed का square कितना है 2gh, 2 से 2 cancel तो कितनी बन जाएगी mgh अब इस point पर mechanical energy देखें तो potential energy plus kinetic energy यानिकी 0 plus mgh होगा वो again क्या आ जाएगा mgh, so what do we saw तीनों points पर A point पर भी उसकी total energy mgh है B point पर भी उसकी total energy mgh है C point just before touching the ground वो भी mgh है तो इसका मतलब यह है कि तीनों points पर इसकी energy same है तो mechanical energy क्या रही, conserve रही तो इसको आप graphical ही दिखाना चाहते हो तो energy और height के बीच में आप graph draw कर लो जैसे-जैसे height बढ़ेगी वैसे-वैसे potential energy बढ़ेगी जैसे-जैसे height बढ़ेगी kinetic energy क्या होगी, कम यह आप उल्टा भी दे सकते हो जैसे-जैसे height कम होगी potential energy कम होगी और kinetic energy बढ़ेगी वहाँ पर लेकिन दोनों का जो sum है total energy वो क्या रहेगा constant रहेगा after learning this let's do some numerical problems these numerical problems will open your mind more about this concept चलिए तो मैं one by one read करना शुरू करूंबा why I'm not solving it because इसमें solve करने जैसा ऐसा कुछ नहीं है बाद में इसके एक PDF शेर हो जाएगी जो examples मैं आपको करवाँगा उसको आप कर लोगे first problem क्या है vehicle of mass 15 quintal climbs up a hill 200 meter high 15 quintal की कोई vehicle है hill के उपर, पहाड़ी के उपर चड़ती है 200 meter height पे ठीक है फिर एक level road पे चलती है किस speed से 30 meter per second की speed से calculate the potential energy gained by it and total mechanical energy while running on the top of the hill top of the hill जाके जब वो एक level road पे चलने लगी तो उसके पास सिरफ कौन सी energy है क्योंकि एक flat level पे चलेगी उपर जाके तो उसके पास सिरफ kinetic energy जब उपर चड़ रही थी तो potential energy है तो mass 15 quintal है उसको quintal को 100 से multiply करके kilogram में बदल रही है G की value 9.8 है H की value 200 है तो उपर जाते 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 potential energy कितनी gain हो जाएगी MGH solve किया तो 2.94 into 10 raise to power 6 आ गया अभी जब वो level road पे पहुंच गी तो कितनी speed से चल रही है 30 की तो kinetic energy कितनी होगी half mv square वो कितनी हागी 0.675 into 10 raise to power 6 total energy निकालने के लिए दोनों का क्या कर देंगे sum कर देंगे तो बहुत ही simple problem है अगली problem पे चलते हैं complex होती जाएगी आगे ध्यान से समझना है don't lose your attention calculate the velocity of the bob of a simple pendulum pendulum का bob जानते हो जैसे ये एक pendulum हो ये उसका क्या हो bob जो उसके साथ एक mass का टुकड़ा I mean weight का टुकड़ा या जो कोई objective वो बांदा जाता है ठीक है at its mean position if it is able to rise a vertical height of 10 meter क्याता एक pendulum है वो उस अपने minimum point से minimum point से 10 meter 10 cm उपर जाने की शमता रखता है energy रखता है तो बताओ यहाँ पर उसकी कितनी velocity थी क्योंकि अगर यहाँ पर velocity है तभी उसके पास kinetic energy है अगर यहाँ पर kinetic energy है तो उसी kinetic energy को use करके वो उपर चड़ेगा height cover करेगा उसका मतलब ही है जैसे जैसे नीचे से ऊपर चड़ेगा यह तो अगले numerical की diagram है पर काम में लेगे ठीक है तो इसकी potential energy कम होती जाएगी और sorry इसकी kinetic energy कम होती जाएगी और potential energy बढ़ती जाएगी तो हम यहाँ पर कह सकते हैं कि mean position पे जितनी kinetic energy होगी वही highest position पे उसकी potential energy होगी अब kinetic energy का formula half mv square potential energy का formula mgh यह law of conservation of mechanical energy से ही लगा है हमारे पास तो m से m cancel यहाँ से v कितना आ जाएगा 2 उधर चला जाएगा 2gh और square उधर जाके क्या बन जाएगा under root बन जाएगा तो इसके बाद क्या होगा कि यहाँ से अगर हम v का formula बना लें under root 2gh और सब चीजों की value भर दें किस height तक गया था वो 10 cm की height तक गया था तो 10 cm को meter में convert किया divide by 100 करके तो कितना आ जाता है 1.4 meter per second तो bottom point पे यानि कि इस point b पे उसके पास इतनी velocity थी जिसकी वज़े से इसके पास kinetic energy थी उसी kinetic energy को use करके यह इस height तक h height तक जो की 10 cm थी चला गया अगले question पे आ जाते हैं जिसकी यह diagram है एक girl of mass 40 kg sits in a swing एक जूला है पींग है एक यहाँ b point पे उस लड़की को बिठाया गया उसमें इस rope की जो length है वो 6 meters है एक person है उसको पीछे से खीचता है a point तक और कितना angle form कर देता है 60 degree तो जब उसने उसको b से a point तक खीचा तो इसमें कितनी potential energy भर दी mass कितना था 40 kg o a और o b की value कितनी है 6 meter अब आप ध्यान से देखिए उस लड़की को b point से पीछे खीच के a point तक लाया गया जब उसको a point तक लाया गया तो उसको किस height तक ले जाया गया h height तक ले जाया गया यही h height की वज़े से इसके अंदर क्या store हो गई potential energy जब किसी भी बच्चे को बिठा के ऐसे height पे ले जाके चोड़ा जाता है तो उसके बाद वो जूलने लगता है उसीलेट करने लगता है तो हमें यह बताना है कि यहां तक आते आते किसने कितनी potential energy gain कर लिया potential energy का formula तो mg h होता है m पता है g पता है क्या नहीं पता सिरफ यह h नहीं इस h को हम कैसे निकालेंगे right angle triangle o c a में चलते है total तो पता है ना यह oc के 6 meter है अगर किसी तरह मैं total ob तो पता है के 6 meter है वो तो रस्ती की लंबाई है अगर किसी तरह से oc निकाल दूँ तो उसको minus कर दूँँगा 6 में से OC निकालने के लिए इस right angle triangle में चलते हैं और यहां पे cos theta का formula लगाते हैं which is base upon hypotenuse, this is base and this is hypotenuse we know, तो OC यहां से 3 meter आ गया, उसका मतलब C is in the mid, तो यह अगर total 6 थी तो यहां तक हम इसको खीचके 3 meter उपर तक लाए थे, तो यहां तक potential energy निकालने के लिए का formula लगाया MGH, 40 उसका mass था, G 9.8 थी, तीन उसकी height थी, यह वाली edge, तो कितनी potential energy store की थी, 1176 Joule, चल, आगे बढ़ते हैं, I hope you are getting these numerical problems, How high must a body be lifted to gain an amount of potential energy equal to kinetic energy it has when moving at speed 20, अब कहता कोई body 20 meter per second की speed से move कर रहे थी, उसके पास जितनी potential energy होगी, सॉरी, उसके पास जितनी kinetic energy होगी, उतने ही amount की उसको potential energy देने के लिए कितनी height तक उठाना पड़ेगा, simple सी बात है, potential energy और kinetic energy को बराबर रख दो क्योंकि वो same amount की energy चाहता है, MGH is equal to half MB square, H कितना आ जाएगा, B square by 2G, अब velocity कितनी थी, जिस time उसके पास kinetic energy थी, 20, so 20 into 20, 2 times, M तो cancel ही होगया, G की value कितनी दे रख या 9.8, इसका मतलब उसके पास 20 meter per second की velocity की वज़े से जो kinetic energy थी, उतने ही amount की potential energy उसके पास तब आएगी, जब उसको 20.2 meter उचा उठा देंगे, simple, अगला question, the string of a pendulum is 2 meter long, कोई pendulum है जिसकी रस्ती 2 meter लंबी है, the bob is pulled sideways, sideways का मतलब उसको उसी तरह से खीचा गया है, इस तरह से, ठीक है, जैसे पिछली diagram में दिखाया था, so that the string becomes horizontal and bob is released, horizontal होने का मतलब पता है क्या, horizontal होने का मतलब है, कि यह देखो, इसको a point को खीच के यहाँ, वो के बराबर तक लाया गया है, ताकि यह horizontal हो जाए, चलिए, कर दिया, कोई बाती, जैसे भी करना चाहें, and then the bob is released, फिर वहाँ पे ले जाके छोड़ दिया, what is the speed with which bob arrives at the lowest point, assume that 10% of initial energy is dissipated against air friction, मानलोक air friction की वज़े से 10% energy खराब हो जाती है, तो जब आप उसको उपर लेके गए, कितनी height तक जितनी उस रसी की थी, ये देखो न, अगर सीधा लटकता pendulum, तो इस height के साथ लटकता, अगर आप इसको shift करते, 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 ओके, बिल्कुल ऐसे यहाँ पे ले आए, ठीक है, अगर यहाँ पे इस point पे लिया है, तो आपने ultimately इस level से उसको इस level तक लेके जाने में कितनी height कवर कर ली, H height कवर कर ली, तो जो आपकी total potential energy है, वो कितनी बनेगी, MGH बनेगी, लेकिन उसमें से 10% तो खराब होगी, तो पीछे कितनी रहेगी 90%, यही 90% MGH अच आपको क्या देने वाले है, जब आप रिलीस करोगे, kinetic energy, वो किसके बराबर होती है, half Mv square के, जब किसी चीज को उपर से छोड़ते हो, तो वो potential energy किसमें तबदील होने लगती है, kinetic energy में, तो यहाँ से 90% का मतलब 90 by 100, M से M cancel, अगर V का formula बनाएं, सब कुछ एक तरफ ले जाके, V square का तो यह बनेगा, square का इधर आके under root, सारी values भर दो, lowest point पे आके उसकी speed कितनी होगी, वापिस जब किस point पे आएगा, इस B point पे आएगा, छोड़ने के बाद यहाँ से यहां तकाते आते, इसकी speed कितनी हो जाएगी, 6 meter per second हो जाएगी, तो बहुत ही intuitive हैं यह numerical, कुछ भी ऐसे hidden नहीं है, एब बाउंसे तू 80% of its original height, मतलब तुमने किसी height से बाउं को छोड़ा, वो जमीन से टकराई, तो जितनी height से तुमने छोड़ा है, उसकी 80% height तक वो वापिस rise कर जाती है, बाउंस करके, वाट fraction of its mechanical energy is lost in each bounce, इसकी mechanical energy का कितना प्रतिशत, कितना fraction actually, कितना fraction खर्च होता जा रहा है, और अगर यह खर्च हो भी रहा है, तो जा कहा रहा है, हम तो कहते हैं, total energy conserve रहती है, कहां जा रहा है फिर यह, मान लेते हैं, H height पे थी ball, उसकी potential energy initially कितनी हो गई, MGH, फिर हम कहा रहा हैं कि हर एक bounce में, वो वापिस अपनी height का 80% rise करती है, इसका मतलब first bounce के बाद, उसकी energy कितनी रह जाएगी, MGH into 80% of height, 80% of height का मतलब 0.80%, % का मतलब divided by 100 होता है न, इसका मतलब उसकी potential energy भी 80% रह जाएगी, यनिकी 0.80 MGH रह जाएगी, इसका मतलब हर एक bounce में कितनी energy कम होती जा रही है, 0.20 MGH, यनिकी 20% lost होती जा रही है, तो हर एक bounce में, कितना fraction of potential energy loss हो गया, कितनी lost है, by total, total कितनी थी MGH, lost कितनी है, 0.20 MGH, cancel करेंगे, उसका मतलब 20% यनिकी 0.20 जो हिस्सा है, वो हर बार उसका खतम होता जा रही है, अब ये खतम होके जा कहा रहा है, देखो ball जब जमीन से टकराएगी, तो कुछ आवाज भी आएगी, tap की आवाज, ठीक है, कुछ heat भी पैदा होगी, ठीक है, गरम हो जाती है, ball बार-बार तप्पे खिलाने से उसको, तो heat और sound की form में lost होती जारे, लेकिन अगर वो heat और sound add कर दिये जाएं, तो फिर से वो conserve रहेगी, अगले question पे चलती है, ए ball at rest is dropped from a height of 12 meter, कोई ball थी, किसी height पे, rest पे थी, वहाँ से उसको छोड़ा गया है, वो height कितनी थी, 12 meter थी, अगर वो 25 प्रतिशत अपना kinetic energy lost कर देती है, strike करने के बाद ground पे, तो किस height पे दोबारा bounce back करेगी, देखो, अगर 25% kinetic energy उसने lost कर दी, तो उसके पास बच्ची कितनी, 75%, इसी energy को use करके, वो क्या करेगी, bounce back करेगी, how do you account for the loss in kinetic energy, अब वो कितनी height पे वापिस bounce back करती है, तो वो तो निकाला जा सकता है, उसकी originally जो potential energy थी, MGH, उसका 75% लेके ही वो rise करेगी, इसका मतलब नहीं potential energy, must be equal to 75% of initial potential energy, यानिकि MGH dash, क्योंकि height ही change हुई है, mass और G तो same है, 75% of MGH, पुराने वाली, तो इसको solve करेंगे, तो H dash will be 0.75 times of H, originally कितनी height से छोड़ा था, 12 meter की height से, यानिकि 9 meter height तक ही rise कर पाएगी, अब वो कह रहा है, किये जो loss हुआ है kinetic energy का, 25%, ये कहां जाएंगे, ये heat और sound की form में आएंगे, वो तो हमने बताई दिया है, कि टपा खिलाने के बाद आवाज आती है, और बॉल जो थोड़ी सी गरम भी हो जाती है, एक last problem, जो हम आज discuss करेंगे, a ball falls under the gravity, from a height of 10 meter, with an initial downward velocity U, कोई ball नीचे गिर रही है, और उसकी initial velocity U है, 10 meter height से गिर रही है, under the effect of gravity, it collides with the ground, and loses 50% of energy in collision, जब वो collision हुई ground के साथ, तो 50% energy उसने lost कर दी, of course, heat और sound की form में की होगी, right, then rises back to the same height, फिर वो same height तक rise भी कर जाती है, find the initial velocity U, मतलब उसको कितनी energy दे के, जमीन पर पटकाएं, ताकि वो वापिस उसी height पर आ जाए, even 50% energy loss करने के बाद भी, देखो, जब उस ball को किसी height से release किया, तब उसके पास height भी थी, और उसके पास initial velocity U भी थी, इसका मतलब उसके पास दोनों energies थी कौन सी, kinetic half m u square as well as potential mgH, जब उसने collide किया, तो 50% of this total energy वो क्या कर देगी, lose कर देगी, तो 50% of this total energy कितना बन गया, 1 by 2 of this total energy, अब जब ये ball rebound करेगी, तो उसी height h पर rise करेगी, तो उसका मतलब उसके पास क्या आ जाएगी, potential energy कितनी mgH, वो potential energy किसके बदले में आई, इसी बाकी बची energy में, बिटा अगर 50 lost हो गई है, तो 50 बची भी है ना, तो जितनी lost हुई उतनी ही बच गई, तो यही lost हुई है और इतनी ही बच गई, इतनी ही energy को use करके, वो h height तक गई होगी, mgH, तो इसको अगर बराबर रखें, और यहाँ पर solve करें, तो हमारे पास क्या equation बनती है, 1 by 4 mu square, अंदर multiply कर दिया, 1 by 2 mgH, और इधर mgH, उस 1 by 2 mgH को इधर लाके minus करेंगे, तो 1 mgH में से 1 by 2 mgH minus करोगे, तो क्या बचेगा, 1 by 2 mgH, 2 से 4 cancel किया, तो 2 बच गया, m से m cancel हो गया, u का formula क्या बन गया, अंदर root 2GH, अब H की value 10 put कर दें, इसका मतलब उसकी initially velocity कितनी थी, 14 meter per second, इस velocity से अगर उसको जमीन की तरफ पटकेंगे, तो same height तक आ जाएगी, और 50% जमीन को क्या करके आएगी, lost करके आएगी, This is all for today, Thank you.